दोस्तों welcome back to new video. चलिए शुरू करते हैं। आज बताते हैं हम अपकमिंग 5 मर्सिडीज कार्स के बारे में जो कि एक लग्जरी कार्स हैं। चलिए शुरू करते हैं। नंबर फर्स्ट पे आने वाली मर्सिडीज बेंज सी क्लास। इसके डिज़ाइन एंड इंटीरियर तो new generation MBUX infotainment and navigation system के साथ आती है ये। 11.9 centre touch screen display and fingerprint sensor, multi functions leather steering wheels with touch controls buttons, heated front seats, LED intelligent light system with adaptive light beams, assist and LED tail lamps with sunroof and 18 inches wheels। बात कर लेते हैं इसके परफॉर्मेंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में। इसमें आपको 2.0 इनलाइन 4 टर्बो इंजन देखने को मिल जाता है, 255 HP and 295 lb feet of torque के साथ and EQ boost of N20 additional HP and 148 HP additional lb FT torque के साथ। एंड आपको इसमें 48 volt onboard electric system technology भी मिल जाती है। ये 0 to 60 mph 5.9 second में तय कर लेती है। एंड इसकी जो टॉप स्पीड है वो 130 mph मतलब माइल्स पर आवर। एंड इसका जो प्राइस है वो 43 लाख रुपीस है। कर लेते हैं अगली car Mercedes Benz Maybach S class के बारे में। इसमें आपको V12 engine is rated for 621 यानी 621 HP देखने को मिल जाती है। एंड इसमें बिग लीमो 60 mph सिर्फ 4.4 सेकंड में तय कर लेती है। एंड 7 इंचेस के लॉन्गर व्हील बेस भी देखने को मिल जाते हैं, 64 कलर्स इंटीरियर एम्बिएंट लाइटिंग के साथ। एंड साथ ही इसमें हीटेड सीट्स भी देखने को मिल जाती हैं, एयर आयोनाइजिक एंड आपको एयर सिस्टम भी मिल जाता है विद सिग्नेचर फ्रेगरेंस के साथ, पैनोरामा सनरूफ के साथ। एंड बात करें सीट्स के बारे में तो इसमें रियर सीट्स फोल्डिंग टेबल्स भी मिल जाती हैं आपको। साथ ही कंट्रोलर टेम्परेचर कप होल्डर्स भी मिलते हैं, इलेक्ट्रिसिटी ऑपरेट रियर डोर, साथ ही रेफ्रिजरेटर देखने को भी मिल जाता है। 12.8 inches OLED touch screen display देखने को मिल जाती है आपको। साथ ही 12.3 इंचेस डिजिटल गॉज क्लस्टर देखने को मिल जाता है। साथ ही Apple CarPlay, Android Auto with wireless connectivity, 6 USB C ports, 30 speakers, wireless smartphone charging pads. And इसका जो कंपनी वालों ने प्राइस रखा है वो 2.50 CR रखा है, मतलब 2.5 करोड़ रुपीस। बात कर लेते हैं नंबर 3 पर आने वाली Mercedes benz EQA, जो कि एक इलेक्ट्रिक कार है। तो इसमें आपको EQA 250 is a powered by single electric motor, मतलब ये एक सिंगल इलेक्ट्रिक मोटर पे आती है। इसमें आपको 188 HP front wheels में देखने को मिल जाएगा and all wheel drive configuration with 268 HP देखने को मिल जाती है। ये कार 62 mph 8.9 second में तय कर लेती है। इसकी जो टॉप स्पीड है इलेक्ट्रॉनिकली लिमिटेड है वो 99 mph है। ये लोग जो बैटरी यूज़ करते हैं वो 66.5 किलोवाट की है। इसकी जो लगभग लगभग रेंज दे रखी है वो 200 से लेकर 250 माइल्स दे रखी है। एंड इसकी प्राइस की बात करें तो लगभग 60 लाख रुपीज़ रखा गया है। बात करते हैं मर्सिडीज GLB car के बारे में जो कि नंबर 4 पे आती है। एंड इसमें 2.0 लीटर टर्बोचार्ज 4 सिलेंडर इंजन देखने को मिल जाता है, साथ ही 221 HP के साथ डुअल क्लच ऑटोमेटिक। एंड ये 0 से 60 mph की स्पीड 6 सेकंड्स में तय कर लेती है। एंड इसमें आपको 7 inches display touch screen display देखने को मिल जाती है and 7 inches digital gauge display देखने को भी मिल जाती है। इसका जो प्राइस रखा गया है वो लगभग 40 लाख रुपीज़ रखा गया है। बात कर लेते हैं अगली कार नंबर 5 पे एंड लास्ट कार के बारे में, मर्सिडीज EQS, जो कि एक इलेक्ट्रिक कार है। एंड इसमें आपको 329 HP देखने को मिल जाता है। Train EQS 450 plus and 516 HP and all wheel drive setup के साथ। एंड इसमें आपको जो बैटरी देखने को मिलती है वो 10 यानी 107.8 किलोवाट की बैटरी देखने को मिल जाती है। एंड 350 माइल की रेंज लगभग लगभग दे रखी है इन्होंने। एंड 0 से 60 mph 5.5 second में तय कर लेती है। एंड इसमें आपको 12.3 इंचेस गॉज क्लस्टर देखने को मिल जाता है, 7.7 इंचेस सेंट्रल टच स्क्रीन देखने को मिल जाती है, साथ ही 12.3 inch passenger side touch screen देखने को मिल जाती है। साथ ही आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। एंड इसका जो प्राइस रखा गया है वो 1.75 CR रखा गया, यानी 1.75 करोड़ रुपीज़ रखा गया है। सो गाइस, वीडियो आपको अगर अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट्स करके जाइएगा एंड शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि आपको सबसे पहले अपडेट मिल सकें।